आप सुन रहे हैं सुनो किताब।
Hello students, I am Muskan Mehra. आज हम पढ़ेंगे chapter four Bipin Chaudhary's Lapse of Memory by Satyajit Ray. This story is a humorous story in which the main character, that is Bipin Chaudhary, is made to believe himself sick. यानी कि उनको ये विश्वास कराया जाता है कि वो बीमार हैं। He thinks that he has a lapse of memory. वो सोचते हैं कि उन्हें भूलने की बीमारी है। But in truth there is nothing wrong with him. लेकिन असलियत में ऐसा कुछ भी नहीं है। This story is written by Satyajit Ray. Satyajit Ray भारतीय फिल्म निर्माता थे जो 20वीं शताब्दी में अपनी महानतम फिल्म निर्माणों के लिए जाने जाते हैं। सत्यजीत रे का जन्म कलकत्ता में बंगाली परिवार में हुआ था। उनका परिवार कला और साहित्य से जुड़ा हुआ था। उन्होंने एक कमर्शियल आर्टिस्ट के रूप में अपने करियर की शुरुआत की थी। उनका जन्म 2 मई 1921 में हुआ था। उनके पिता का नाम सुकुमार रॉय और माता का नाम सुप्रभा रॉय था। सत्यजीत रे ने सैंतीस फिल्मों का निर्देशन किया है। इसके अलावा उन्होंने बहुत सी लघु कथाएं और उपन्यास और बच्चों पर आधारित किताबें भी लिखी हैं। फेलुदा, द स्ल्यूथ और प्रोफेसर शोंकू उनकी कहानियों के कुछ प्रसिद्ध पात्र हैं। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी द्वारा उन्हें डिग्री से भी सम्मानित किया गया है। सत्यजीत रे की पहली फिल्म पथेर पांचाली, जो कि 1995 में रिलीज हुई थी, उसने बहुत से इंटरनेशनल अवार्ड जीते, जिसमें 1956 की कान्स फिल्म फेस्टिवल में दिया गया बेस्ट ह्यूमन डॉक्यूमेंट्री अवार्ड भी शामिल है। इसके अलावा उनकी मशहूर फिल्में अपराजितो और अपुर संसार को भी बहुत से पुरस्कार मिले हैं। Now we will study the chapter. Page number 59, Bipin Chaudhary, Lapse of Memory, paragraph first. Every Monday on his way back from work, Bipin Chaudhary would drop in at Kali Charan's in New Market to buy books, crime stories, ghost stories and thrillers. He had to buy at least five at a time to last him through the week. He lived alone, was not a good mixer, had few friends, and didn't like spending time in idle chat. Today at Kalicharan's, Bipin Babu had the feeling that someone was observing him from close quarters. He turned round and found himself looking at a round-faced, meek-looking man who was now broke into a smile.
हर सोमवार अपने काम से घर लौटते वक्त बिपिन चौधरी कालीचरण की दुकान न्यू मार्केट में जाते थे किताबें खरीदने के लिए। क्राइम स्टोरीज, गोस्ट स्टोरीज और थ्रिलर्स उनकी फेवरेट जॉनरास थी, यानी कि उन्हें इस तरह की किताबें पढ़ना पसंद था। वो एक समय में कम से कम पाँच किताबें खरीदते थे ताकि वो इन्हें एक हफ़्ते तक पढ़ सकें। वो अकेले रहते थे, लोगों से अच्छे से घुल मिल नहीं पाते थे, उनके काफ़ी कम दोस्त थे और उन्हें अपना समय बर्बाद करना बिल्कुल नहीं पसंद था। आज कालीचरण की दुकान पर बिपिन बाबू को लगा कि उन्हें कोई देख रहा था। वो मुड़े तो उन्होंने अपने आप को एक पतले से गोल चेहरे वाले इंसान को देखा जो हंस रहा था उनकी तरफ़ देखकर। I don't suppose you recognise me, have we met before? Asked Bipin Babu. वो इंसान इनकी तरफ़ देखकर कहता है, मुझे नहीं लगता आपने मुझे पहचाना। तो बिपिन बाबू उससे पूछते हैं, क्या हम पहले मिल चुके हैं? The man looked greatly surprised. We met every day for a whole week. I arranged for a car to take you to, to the Hundru Falls. Next page, in 1958 in Ranchi. My name is Parimal Ghosh. वो व्यक्ति एकदम चकित हो गया और उसने बोला कि हम रोज एक हफ़्ते तक मिलते थे और मैंने आपके लिए एक कार अरेंज कराई थी आपको हुद्रो फॉल्स तक छोड़कर जाने के लिए। ये 1958 की बात है, रांची में। मेरा नाम परिमल घोष है। Ranchi? Now Bipin Babu realized that it was not he but his this man was making a mistake. Bipin Babu had never been to Ranchi. He had been at the point of going several times but never made it. He smiled and said, Do you know who I am? तो बिपिन बाबू उससे पूछते हैं, रांची? अब उन्हें समझ में आ गया था कि वो नहीं बल्कि ये सामने वाला व्यक्ति गलती कर रहा है। बिपिन बाबू आज तक कभी रांची नहीं गए थे। उन्होंने कई बार प्लान बनाया लेकिन वो कभी जा नहीं पाए। तो वो मुस्कुराए और उसको देखकर बोले कि क्या तुम्हें पता है मैं कौन हूँ? Next paragraph, this is page number 60, second paragraph. The man raised his eyebrows, bit his tongue and said, Do I know you? Who doesn't know Bipin Chaudhary? वो दूसरा व्यक्ति अपनी आईब्रोज उठाकर बोलता है, काफी सरप्राइज्ड वे में बोलता है कि मैं आपको जानता हूँ, कौन बिपिन चौधरी को नहीं जानता है। Bipin Babu now turned towards the bookshelves and said, Still you are making a mistake. One often does. I've never been to Ranchi. Bipin Babu फिर अपनी किताबों की तरफ देखने लगते हैं और उधर ही देखते हुए बोलते हैं, फिर भी तुम गलत कर रहे हो, बहुत बार गलतियाँ हो जाती हैं, मैं कभी रांची नहीं गया।
The man now laughed aloud. अब वो इंसान हंसने लगा। What are you saying, Mr. Chaudhary? You had a fall in Hundru and cut your right knee. I brought you iodine. I had fixed up a car for you to go to Netarhat the next day. But you couldn't because of the pain in your knee. Can't you recall anything? Someone else you know was also in Ranchi at that time, Mr. Dinesh Mukherjee. You stayed in a bungalow. You said you didn't like hotel food and would prefer to have your meals cooked by a bawarchi. This is page number 61. Mr. Mukherjee stayed with his sister. You had a big argument about the moon landing. Remember, I'll tell you more. You always carried a bag with your books in it and on your sightseeing trips. Am I right or not? वो व्यक्ति बोलता है, आप क्या कह रहे हैं चौधरी साहब? आप हुंडरू फॉल्स में एक जगह गिर गए थे और आपने अपने घुटनों पर चोट लगा ली थी। मैं आपके लिए आयोडीन लेकर आया था। मैंने आपके लिए कार के इंतजाम कराए थे अगले दिन नेतारहाट जाने के लिए, लेकिन क्योंकि आपके घुटनों में दर्द हो रही थी तो आप नहीं जा पाए थे। क्या आपको कुछ भी याद नहीं? आपका कोई जानने वाला भी आपके साथ रांची में उस समय था। उनका नाम मिस्टर दिनेश मुखर्जी था। आप एक बंगलो में रुके थे क्योंकि आपने बोला था आपको होटल का खाना नहीं पसंद और आपको अपना खाना किसी बावर्ची द्वारा बनाकर खाना पसंद है। मिस्टर मुखर्जी अपनी बहन के साथ रुके थे। आपकी मून लैंडिंग के ऊपर एक बहस भी हुई थी, याद है? मैं आपको और बताता हूँ। आप हमेशा एक बैग बुक से भरा लेकर घूमते थे अपनी साइट सीइंग की ट्रिप्स पे। क्या मैं सही हूँ या गलत? Bipin Babu spoke quietly, his eyes still on the books. Which month in 58 are you talking about? The man said October. No, sir, said Bipin Babu. I spent Puja in 58 with a friend in Kanpur. You are making a mistake. Good day. उसके बाद बिपिन बाबू ये सब सुनने के बाद बहुत धीरे से बोले और उनकी आंखें अभी भी अपनी बुक्स की तरफ थी। आप 1958 में कौन से महीने की बात कर रहे हैं? तो वे व्यक्ति बोलता है कि अक्टूबर। तो बिपिन बाबू बोलते हैं नहीं सर, मैं पूजा में अपना टाइम बिताया था कानपुर में 1958 में अक्टूबर के समय। आप एक गलती कर रहे हैं। Good day. But the man didn't go, nor did he stop talking. लेकिन वो इंसान ना तो वहां से गया ना ही बात करने से रुका। Very strange. One evening I had a tea with you in a veranda of your bungalow. You spoke about your family. You said you had no children and that you had lost your wife 10 years ago. Your only brother had died insane, which is why you didn't want to visit the mental hospital in Ranchi. लेकिन वो इंसान अभी तक वहां से गया नहीं, अभी भी बात कर रहा था और वो कहता है काफी अजीब बात है, मैंने एक दिन उस समय आपके ही बंगलों पे आपके बरामदा में आपके साथ बैठकर चाय पी थी। आप अपनी फैमिली के बारे में मुझे बताए थे। आपने बताया था कि आपके कोई बच्चे नहीं हैं और आपने दस साल पहले अपनी वाइफ को खो दिया था। आपका एकलौता भाई मेंटल इलनेस की वजह से उसको मृत्यु मिल गई थी, इसीलिए आप मेंटल हॉस्पिटल नहीं जाना चाहते थे। When Bipin Babu had paid for the books and was leaving the shop, the man was still looking at him in utter disbelief. उसके बाद बिपिन बाबू अपनी बुक्स का पैसा पे करके शॉप छोड़कर जा रहे थे, तब भी वो व्यक्ति उनकी तरफ बहुत अचंभित होकर देख रहा था। Now we will solve the comprehension check questions. We will solve it after each part of the chapter. The first question is, why did the man stare at Bipin Babu's in disbelief? The man, Parimal Ghosh, was taken aback when Bipin Babu did not recognize him. He couldn't believe that Bipin had a lapse of memory. वो इंसान, उस, उस व्यक्ति का नाम परिमल घोष था। वो काफी चकित था ये बात सो, सोचकर और सुनकर कि बिपिन बाबू उसे पहचान नहीं पा रहे थे। उसे इस बात का विश्वास नहीं हो रहा था कि उन्हें उनकी याददाश्त सही नहीं थी, ठीक नहीं थी। Question number two, where did Bipin Babu say he went in October 1958? Bipin Babu क्या बताते हैं कि वो अक्टूबर 1958 में कहाँ थे? Bipin Babu said that in October 1958 he was in Kanpur at a friend celebrating puja. Bipin Babu बताते हैं कि अक्टूबर 1958 में वो कानपुर में अपने एक फ्रेंड के साथ पूजा मना रहे थे। Question number three, mention any three or more things that Parimal Ghosh knew about Bipin Babu. Parimal Ghosh knew that Bipin Babu's wife was dead. He knew about the family, that he had no children and his brother died insane, which is why he did not want to visit Ranchi Lunatic Asylum. He also knew he liked carrying his books during travel. Now we will see the second part of the chapter on page number 61, last paragraph. Bipin Babu's car was safely parked in Bertram Street by the Lighthouse Cinema. He told the driver as he got into the car, Just drive by the Ganga, will you, Sitaram? Driving up the Strand Road, Bipin Babu regretted having paid so much attention to the intruder. He had never been to Ranchi, no question about it. It was inconceivable that he should forget about such an incident, which took place only six years or seven years ago. He had an excellent memory, unless Bipin Babu's head reeled. Bipin Babu ने अपने ड्राइवर सीताराम से गंगा के किनारे चलने को कहा।
उन्हें दुख हो रहा था, उन्हें अफसोस हो रहा था कि उन्होंने उस इंट्रूडर यानी उस अननोन व्यक्ति से इतनी देर बात की और उसकी बात पर इतना ध्यान दिया। फिर भी वह घटना उनका पीछा ना छोड़ती थी। उस स्ट्रेंजर को उनके बारे में बहुत कुछ पता था। पहले उनको एक बार अपने मेमोरी पर शक हुआ। उन्हें लगा कि वो कभी रांची नहीं गए हैं, इसमें तो कोई सवाल ही नहीं है। वो ऐसा कुछ इंसिडेंट भूल ही नहीं सकते जो अभी छह या सात साल पहले हुआ है। उनकी मेमोरी बहुत अच्छी थी, लेकिन शायद वो कुछ भूल रहे होंगे। Page number 62, next paragraph. Page number 62, paragraph 1. Was he losing his mind? But how could that be? He was working daily in his office. It was a big firm, and he was doing a responsible job. He wasn't aware of anything ever going seriously wrong. Only today he spoke for half an hour at an important meeting. And yet, उन्हें लगा, क्या वो अपनी मेमोरी भूल रहे थे? क्या ऐसा हो सकता है? लेकिन वो डेली एक ऑफिस में काम करते थे। वो काफी बड़ी फर्म थी और वो काफी अच्छी जॉब, रिस्पॉन्सिबल जॉब कर रहे थे। उन्हें ऐसा कुछ नहीं लग रहा था कि कुछ गलत हो रहा है। आज ही उन्होंने एक बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग में आधी घंटा बोला था, लेकिन फिर भी उन्हें शक होता है। Next paragraph, paragraph 2, page number 62. And yet the man knew a great deal about him. How? He even seemed to know some intimate details. The bag of books, wife's death, brother's insanity. The only mistake was about having his gone to Ranchi. Not a mistake, a deliberate lie. In 1958, during the pujas, he was in Kanpur at his friend Haridas Bagchi's place. All Bipin Babu had to do was write to... No, there was no way of writing to Haridas. Bipin Babu suddenly remembered that Haridas had left with his wife for Japan some weeks ago and he didn't have his address. लेकिन बिपिन बाबू को लगता है कि उस व्यक्ति को उनके बारे में काफी कुछ पता था। कैसे? उसको उनकी कुछ पर्सनल बातें भी पता थी, किताबों के बारे में, उनकी वाइफ की मृत्यु के बारे में, उनके ब्रदर की इंसेनिटी के बारे में, उसकी हेल्थ के बारे में। सिर्फ एक गलती थी कि वो रांची गए थे, लेकिन वो गलती नहीं थी, वो एक झूठ था। उनको अच्छे से याद था कि 1958 में पूजा के समय में वो अपने दोस्त हरिदास बागची के घर कानपुर में थे। बिपिन बाबू को सिर्फ एक पत्र लिखना था पता करने के लिए, लेकिन फिर उन्हें याद आया कि वो ऐसा नहीं कर सकते। हरिदास अभी कुछ हफ्ते पहले अपनी वाइफ के साथ जापान चला गया है और उनके पास उसका एड्रेस नहीं था।
Next paragraph. But where was the need for proof? He himself was fully aware that he hadn't been to Ranchi, and that was that. लेकिन फिर वो अपने आप से बोलते हैं, क्या जरूरत है किसी प्रूफ की? उन्हें खुद में पूरा विश्वास है कि वो रांची नहीं गए थे और बस यही बात है। The river breeze was bracing, and yet a slight discomfort lingered in Bipin Babu's mind. उस नदी के ऊपर की हवा काफी तेज चल रही थी और बिपिन बाबू के मन में थोड़ा सा डिस्कम्फर्ट होता है, उन्हें थोड़ा अजीब लगता है। Around Hastings, Bipin Babu decided to roll up his trousers and take a look at his right knee. Bipin Babu अपने ट्राउजर्स को ऊपर चढ़ाकर अपनी अपने घुटने को देखते हैं। There was a mark of an odd inch long cut. It was impossible to tell when the injury had occurred. उनके घुटने पे एक कट भी था, लेकिन ये बताना मुमकिन नहीं था कि ये चोट उन्हें कब लगी थी। Page number 63. Had he never had a fall as a boy and cut his knee? He tried to recall such an incident, but couldn't. वो सोचते हैं क्या उन्हें बचपन में अपने घुटने पर चोट लगी थी? वो ऐसे किसी इंसिडेंट को याद करने की कोशिश करते हैं, लेकिन उन्हें ऐसा कुछ याद नहीं आता। Next paragraph. This is page number 63, second paragraph. Then Bipin Babu suddenly thought of Dinesh Mukherjee. The man had said that Dinesh was in Ranchi at the same time. The best thing surely would be to ask him. He lived quite near, in Beni Nandan Street. What what about going right now? But then, if he had really never been to Ranchi, what would Dinesh think if Bipin Babu asked for a confirmation? He would probably conclude Bipin Babu was going nuts. No, it would be ridiculous to ask him. फिर बिपिन बाबू उस दिनेश मुखर्जी के बारे में सोचते हैं जिसे उस व्यक्ति ने बोला था कि वो उनके साथ 1958 में रांची गया था। दिनेश मुखर्जी बगल में ही रहते थे, बेनी नंदन स्ट्रीट में। उन्होंने सोचा मैं अभी जाता हूँ, लेकिन फिर उन्हें लगा कि अगर वो कभी रांची गए नहीं थे और वो दिनेश से पूछते हैं इसके कंफर्मेशन के लिए, तो वो सोचेगा कि बिपिन बाबू का दिमाग कुछ ठीक नहीं है। नहीं, ये काफी अजीब होगा उससे ये पूछना। And he knew how ruthless Dinesh sarcasm could be. और उन्हें लगता है कि दिनेश उनका बहुत मजाक उड़ाएगा। Sipping a cold drink in his air-conditioned living room, Bipin Babu felt at ease again. Such a nuisance. Just because they have nothing else to do, they go about getting into other people's hair.
फिर बिपिन बाबू जब अपने घर पहुंचते हैं और वो अपने एयर कंडीशन रूम में बैठकर कोल्ड ड्रिंक पी रहे होते हैं तो आराम महसूस करते हैं। वो सोचते हैं क्या बेवकूफ़ी है, इन लोगों के पास करने को कुछ नहीं है तो वो दूसरे लोगों की जिंदगी में टांग अड़ाते हैं। After dinner, snuggling in bed with one of the new thrillers, Bipin Babu forgot all about the man in New Market. Dinner करने के बाद जब बिपिन बाबू अपने बेड पर बैठ के अपनी नई किताब पढ़ रहे थे तो वो उस इंसान, उस व्यक्ति के बारे में जो उनसे बुक शॉप में मिला था, उसके बारे में सब कुछ भूल जाते हैं। Next paragraph. Next day in office, Bipin Babu noticed that with each passing hour, the previous day's encounter was occupying more and more of his mind. If the man knew so much about Bipin Babu, how could he make such a mistake about the Ranchi trip? अगले दिन जब ऑफिस में बिपिन बाबू रहते हैं तो वो सोचते हैं और नोटिस करते हैं कि हर घंटे में उनका पिछले दिन का उस व्यक्ति से मिलना उन्हें बार-बार दिमाग में आ रहा था और वो सोचते हैं अगर वो मेरे बारे में इतना कुछ जानता था तो वो रांची ट्रिप के बारे में इतना गलत कैसे हो सकता है। Next paragraph. Just before lunch, Bipin Babu decided to ring up Dinesh Mukherjee. It was better to settle the question over the phone. At least the embarrassment on his face wouldn't show. लेकिन फिर लंच के पहले बिपिन बाबू सोचते हैं और डिसाइड करते हैं कि वो दिनेश मुखर्जी को फोन करेंगे। अच्छा होगा ये बात फोन पर पूछ लेने से, कम से कम उनके चेहरे की शर्म छुप जाएगी। 235616. Bipin Babu dial the number. उसे कॉल करते हैं। Hello, is that Dinesh? This is Bipin here. Well, well, what's the news? I just wanted to find out if you recalled an incident which took place in 1958. वो उसे फोन मिलाकर बताते हैं कि मैं बिपिन बोल रहा हूँ, क्या दिनेश हो तुम? तो वो बोलता है हाँ, क्या बात है? तो वो उससे कहते हैं मैं सिर्फ तुमसे ये पूछना चाहता था कि क्या तुम्हें वो किस्सा याद है 1958 का? Page number 64. 58? What incident? Were you in Calcutta right through that year? That's the first thing I've got to know. 58? क्या किस्सा? क्या तुम कैलकाटा में थे उस साल? सबसे पहले तो मुझे ये जानना है। Wait just a minute. 58? Just let me check in my diary. एक मिनट रुको। 1958? मैं अपनी डायरी में देख कर बताता हूँ। For a minute there was silence. Bipin Babu could feel that his heartbeat had gone up. He was sweating a little.
एक मिनट के लिए एकदम शांति होती है। विपिन बाबू को महसूस होता है कि उनकी धड़कन काफी तेज हो रही थी। उन्हें पसीने आ रहे थे। Hello, yes, I have got it. I had been out twice. Where? Once in February, nearby to Krishna Nagar, to a nephew's wedding, and then, but you know about that this one, the trip to Ranchi. You were there too. That's all. But what's all this about sleuthing about? वो वो उसे दोबारा पूछते हैं तो वो बताता है, हाँ मैं उस साल दो बार बाहर गया था। कहाँ पर? विपिन बाबू पूछते हैं। तो वो बताता है, पहले तो फरवरी कृष्णा नगर में अपने भतीजे की शादी में, और फिर इसका तो तुम्हें पता होगा रांची के ट्रिप, तुम वहां पर थे। लेकिन ये सब इन्वेस्टिगेशन कैसी है? Sleuthing is investigating an event, किसी इवेंट के बारे में पूछताछ करना। No, I just wanted to, anyway thanks. Bipin Babu slammed the receiver down and gripped his head with his hands. He felt his head swimming. A chill seemed to spread over his body. There were sandwiches in his tiffin box, but he didn't eat them. He had lost it, his appetite. फिर बाबू ये सुनने के बाद कि दिनेश मुखर्जी बताता है कि रांची के ट्रिप में वो उनके साथ थे, कहते हैं नहीं मुझे बस ये जानना था, शुक्रिया। और फिर वो अपना फोन नीचे रख देते हैं और अपना सर पकड़ कर बैठ जाते हैं। उनका सर घूम रहा होता है, उनकी पूरी बॉडी में जैसे करंट सा दौड़ जाता है। उनके टिफिन बॉक्स में सैंडविचेस थी, लेकिन वो उसे नहीं खाए। उनकी भूख खत्म हो चुकी थी।
सुनो किताब से सुनने के लिए आपका धन्यवाद।